दोस्तो आज हम आपके लिए लेका रहा हैं भगवान विष्णु मंदिर जांजगीर चापपा का वीडियो दोस्तो इह मंदिर को नकटा मंदी भी कहा जाता है नकटा इस वज़ें से कहा जाता है क्योंकि यह मंदिर अधूरा है complete नहीं हुआ है दोस्तो उसी वज़ा से इस थानी जो लोग है जांजगीर चापा के आसपास के वो लोग इसे नक्टा मंदिर के नाम से जाना जाता है दोस्तो बहुत सरे लोगों के द्वारा पूछा गया था कि नक्टा मंदिर क्यों कहा जाता है तो आपको बता दो इसका अर्ध निर्मित होने की वज़ा से इसे नक्टा मंदिर कहा जाता है और दोस्तो आपको बता दो इसका निर्मान ग्यार्वी सताब्दी में कल्चूरी सा और दिखाते हैं मंदिर को जया जांची चापा जिला में और दोस्तों जांची चापा का फिस्ट्रू मंदिर में दिखाते हो यह एथासी कमें देखते हो और बहुंँ प्यारा है और मंदिर आपको देखाई मंदिर को इस प्रकार से बहुत ही प्यारा आज पास गाड़न जो है लगव है बहुत ही प्यारा लग जो तलाब दिख रहे हैं और भी चार चान लगा रहे हैं मंदिर के आज पास को दिखाता हूं कि हम दो समय मंदिर देख सकते हैं और यहां कि मुर्थिया बहुत कुछ भया करती है देखते कुछ इत्परकार से दोस्तो इस मंदिर का जो पुराणा कथा है या किदवन्ती है इसे हम आपको बता रहे हैं एक बार भीम और विश्व कर्मार में एक रात में मंदिर बनाने का प्रत्योकियत्या हुई तब भीम ने इस मंदिर का निर्मान कारिया अरारम भख किया मंदिर निर्मान के दोरान जब भीम की छेनी हथोड़ी निचे गिर जाती है तब उसका हाथ जो उसका हाथी रहता है उससे वापस लाकर देता था लेकिन एक बार भीम की छेनी पास के तलाब में चली गए जिसे हाथी वापस नहीं ला सका और वो सवेरा हो गया भीम को प्रतिवीता में हारने का बहुत दूख हुआ और वह गुसे में आकर हाथी के दो तुकड़े कर दिया इस प्रकार मंदिर का अधुरा निर्मान रह गया आज भी मंदिर प्रशन में भीम और हाथी की खंडित प्रतिम आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तो इसे नक्टा मंदिर भी कहा जाता है यहां मंदिर पूर्णा निर्मान नहीं हुआ है इस मंदिर का सिर्सभाग जो मुख्य भाग है वो मंदिर से करीब 50 मिंटर की दूरी पर रखा हुआ है चूकि यहां मंदिर अधूरा है इस वोजा से इस्थानी लोग इसे नक् मंदीर का निर्मान किया गया है दोस्तों यह मंदीर अर्ध निर्मित है मंदीर विशाल चबुद्धर पर इस्थित है यह चबुद्धरा है तिसरे फलक पर राम द्वारा एक बांड से साथ ताल विक्षो का भेदन किया गया है पक्षिमि भाग में किष्ण कथा का उल्लेग भिहां पर दर्साया गया है तो दोस्तों जब आप जाओगे तो यह सब कुछ अपने को देखने को मिल जाएगा अब देख रहे हो इतना दोस्तों आपको मैं बता दूँ इस मंदिर का एक किद्वन्ती और है इस मंदिर की निर्मान से संबंधित अन्यक जन्द सुनुत्य प्रचलित है एक दंदकता की अनुशार निच्ची समय अधी कुछ लोग इसे 86 रात कहते हैं और मैं बताना चाहूंगा दोस्तों इस मंदिर को सिवरी नरायन मंदिर और जांजगीर जो जांजगीर के इस मंदिर के निर्मान में प्रत्योगिता थी भगवान नरायन की घोशना की थी कि जो मंदिर पहले पूरा और भगवान नरायन उसमें प्रविष्टा हो गये जांजगीर का यहां मंदिर सदा के लिए अधुरा चुड गया इमाम अन्यक्र कर निर्मान प्रत्यक्या में पाली के सिवरी मंदिर को भी समलीत बतायाए गया है इस कथा कि जो इस कथा कि पास में इस तीर सिर्व मंदिर को इसका सिर्थ भाग बताये गए है जो मैंने आपको पहली वीडियो में सिर्व मंदिर जांजगीर चापा लाया हूँ यहां अधूरा मंदिर का उप्री हिस है दोस्तों कहते हैं कि यहां प्रतिगिता शिवरी नरायन और पाली का सिर्व मंदिर और ज दिखाते हैं आपको और कैसे लगा यह मंदिर हमें जरूर कमेंट कीजिए आप लोग और देखिया है निचे में आपका निचे भग में मंदिर के जैस्ट निचला हिस्सा उसमें पूरा उके रहे हैं यह प्राचिन काल में बहुत बड़ा रहा होगा दूस्तों देख से कु जो दिजाइनिग दिया हुआ है यह प्राचिन में जितने बहुत सा डिजाइन तो मिल जाता है आपको के अओ को यह मंदिर का निच्मा हिस्सा है तो मंदिर के एक खुमने हैं यहां से और यह जो मंदिर च्छोटे-चूटे चित्र है यहां सकता यहां पर देखने को मिल जाएंगे यहां पर भी है बहुत छोटे-छोटे प्राचिन मूर्तियां चारों तरब आपको दिवालों में मिल जाएगा दोस्तों यहां पर देख सकते हो तक है यहां पर भीनेंगता क्या है यहां पर कुछ इन अरीटेसतों कि इसकते छोटा सब्सक्राइब प्राचिन सब्सक्स lange तो जो प्राचिन जो मुर्तियां रेखते तो बहुत अलग अलग देवी देवता है यहां पर दर्सित किया और जस्ट यह मेंगे उपर चड़ने का यहां पर भी आपको जो आइट सैट है यहां पर भी आप देख सकते हूं कि पज़की वालो की इस साइट भाट मिल जाएगा मैं सब्सक्राइब घूम लेए हैं बिश्टु मंदिर जानगे चापा चलिए चलता है यहां से मलहार की और और मलहार का आपका वीडियो नेश्ट वीडियो में आ जाएगा तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइज जोहार जै चाहिए